तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही बेहतर होंगे, अच्छे होंगे। इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम लोग दो जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। जो पहली चीज़ है वो ये है कि जो REET की वेटिंग लिस्ट अब आएगी उसके अंदर जो वेटिंग की कट ऑफ है वो बहुत ही ज़्यादा डाउन जो है वो जाने की संभावना है। इसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे विद प्रूफ। और दूसरी चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे जो नई REET की वैकेंसी अभी आने वाली है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अगर दोस्तों बात की जाए वेटिंग लिस्ट की तो वहाँ पे जो है वो ज़बरदस्त गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। और यहाँ पे ये जो न्यूज़ है वो आप देख सकते हैं कि जो अध्यापक भर्ती परीक्षा है उसकी जो 927 पदों के लिए भर्ती आई थी 2016 के अंदर साइंस मैथ की, उसमें से केवल जो है वो 77 स्टूडेंट्स ने ही ज्वाइन किया है और 850 स्टूडेंट ने ज्वाइन नहीं किया है। तो आप देख लीजिए कि लगभग जो है वो 10 परसेंट स्टूडेंट्स ने ही ज्वाइन किया है। और इसका मतलब दोस्तों साफ-साफ नज़र आ, आ रहा है यहाँ पे कि जो मेरिट है वो बहुत ही ज़्यादा डाउन जाने की पूरी पूरी संभावना है। अगर इसके कारणों की चर्चा की जाए तो सबसे बड़ा जो कारण है दोस्तों वो तो यही है कि जो ये भर्ती है वो तीन साल पुरानी है और इसके अंदर जो भी स्टूडेंट सिलेक्ट हुए हैं वो 2018 के अंदर भी सिलेक्ट हुए हैं और 2018 के अंदर जो वैकेंसी है वो भी ज़्यादा है, मेरिट भी थोड़ी डाउन गई है। और तीसरी चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि वैकेंसी सभी ज़िलों के अंदर मैक्सिमम ज़िलों के अंदर आई है और इसी वजह से जो स्टूडेंट्स हैं वो चाहते हैं कि उन्हें जो है वो नज़दीक का ज़िला ज़रूर मिल जाए, कम से कम अगर गृह ज़िला नहीं भी मिलता है तो। और यही कारण है कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने 2018 के अंदर ही ज्वाइन किया है, बल्कि 99% स्टूडेंट ने जो है वो इसी के अंदर ज्वाइन किया है। 2016 के अंदर जो ज्वाइनिंग की है वो केवल और केवल जिनको गृह जिला मिल रहा था, जैसे बाड़मेर वगैरह के अंदर या जोधपुर के अंदर जो वैकेंसीज आई थी, तो केवल वहीं पे जो है वो स्टूडेंट्स ने ज्वाइन किया है। दूसरी चीज़ दोस्तों ये है कि क्योंकि तीन साल हो गए हैं वैकेंसी को आए हुए, जो 2016 और 2018 की वैकेंसी है उसके अंदर लगभग दो साल का डिफरेंस है और इसी कारण जो स्टूडेंट 2016 के अंदर जिनके लगभग 70 परसेंट मार्क्स बन रहे थे उनके 2018 के अंदर क्योंकि उन्होंने दो साल प्रयास किया है और बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो सिलेक्ट हुए हैं 2016 के अंदर, जिनके पाँच या चार या तीन परसेंट कम थे तो वो 2018 के अंदर सिलेक्ट हो गए हैं। तो निश्चित रूप से जो 2016 के स्टूडेंट हैं उनके अंदर बहुत ही कम स्टूडेंट्स बचे हैं जिनके 70 परसेंट से ऊपर मार्क्स अभी हैं और उनका सिलेक्शन 2018 के अंदर नहीं हुआ है। तो इसी वजह से जो मेरिट है वो निश्चित रूप से 70 परसेंट के आसपास आने की उम्मीद है। और दूसरी न्यूज़ जो दोस्तों है वो REET वैकेंसी से संबंधित है। नई जो REET वैकेंसी है आप लोगों ने देखा होगा, मैंने लगभग आज से एक महीना पहले ये वीडियो बना दी थी कि REET की जो नई विज्ञप्ति है वो आ सकती है और इसी का आप अभी जो असर है या जिस तरह से माहौल बनता दिख रहा है आपको कि नए जो है वो कोचिंग सेंटर्स के अंदर नए नए जो बेंचेस हैं वो स्टार्ट किए जा रहे हैं REET के। इसके अलावा जो जी न्यूज़ राजस्थान है उसके अंदर भी जो है वो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल के ऊपर ट्वीट किया गया है कि RPSC जो है वो आने वाले हफ्ते के अंदर आठ नई वैकेंसीज़ की घोषणा जो है वो कर सकता है। तो आप यकीन मानिए मार्च के अंदर आपको जो REET की वैकेंसी है वो देखने को मिल सकती है, इसकी पूरी पूरी संभावना है। तो अपनी जो तैयारियां हैं वो शुरू कर दीजिए और आप लोगों के जो भी सुझाव हों वो या आपको जो भी आपके मन में संशय हो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही, हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।